दिल्ली पुस्तक मेले बातों में उनसे पता चला कि वो चार आरे सकते जो बुद्ध के नाम से जाने जाते हैं या बुद्ध ने जो चार आरे सकते बताएं उन्होंने कहा कि सकते भी आरे होता है ये बात बड़ी समस्य पर है मैं जबाब उस समय भी उनको दे सकता था मगर मैं उस समय उनको सुनना बहुत सारी बात है हमारी हुई फिर मैंने कुछ दिन बाद एक वीडियो भी देखा जिसमें वो फिर लिखते हैं कि यह चार आरे सत्य क्या होते है और सत्य भी आरे होता है क्या यह कोई बहुत बड़ा प्रसन या कोई बहुत बड़ी बात नहीं है बिसकली आर्रे जो सब्द है जिसमें आधा रे लगा हुआ है आधा रे वाला कोई भी सब्द पाली का पुराना बुद्ध का नहीं है पहले बात तो यह इस पर समझें यह संस्कत का सब्द है जो बाद में पाली मगदी और अर्द मगदी जो भाशा थी उनको संसकारित करके, उनको modified करके जो भासा बनी प्योर जो natural भासा है, प्राकरति भासा है वो फाली प्राकरति है मागदी है तो उस भासा में आधारए कहीं नहीं मिलेगा आधे रेके जो सब्द लिये हैं जैसे ब्रह्मन सब्द है या इंद्र सब्द है ये वो सब्द हैं जो भारत के नहीं है भारत से बाहर के सब्द आये थे और उनको पाली में ऐसा कैसा इस्तमाल करते हैं मगर आधे रहे का नीचे वाला आधा रहे हो या उपर वाला आधा रहे हो कहीं भी आधे रहे का कोई भी सिंगल सब्द पाली में आपको नहीं मिलेगा अगर वो है तो बाहर से आया है तो आधे शब्द पाली का नहीं है बुद्ध का नहीं है उन्होंने जो बोला है वो बोल क्योंकि उन्होंने चार सच कहें, क्या पताएं उन्होंने हैं? दुख है, दुख का कारण है, कारण का निवारण है और निवारण का मार यानि रास्ता है. ये चार बातें इनको अर्य सच बोला जाता है, ये चार अर्य सच हैं जिनको संस्क्रत में आर्य सत्य बोला जाता है. अरिय यानि स्रेष्ट सच क्यों बोला गया है एक बहुत छोटा से बात है कि जो सच आपको स्रेष्ट बना दे जिसका ग्यान आपको स्रेष्ट बना दे जो आपको स्रेष्ट पोजिशन पर ले जाए उस सच को अरिय सच बोला है जो दुख है जब बुद्र ने देखा कि दुख है और दुख का कारण भी है कारण का निवारन भी है और निवारन का मार गए तो चार स्रिष्ट सच थे इसलिए क्योंकि उन्होंने दुखों से मुक्ति का कारण खोजा दुक्त थे, ये बात समस्या सामने आई तो उन्होंने उससे मुक्त होने का रास्ता खोजा और अनन्त उन्होंने प्राप्त किया और सभी को दिया जीते जी उन्होंने मनुस्या को सुखी किया और स्रेश्ट किया उसकी सारी बुराईया निकालने के बाद में जो उसके बच्चपन से जो उसकी मा के पेट से जो अच्छाईया आती है सिर्फ वो उसके पास रह जाती है जो बुराईयां यहां समाज देता है जो बुराईयां यहां वो स्कूल में या घर में जूट बोलके या आसपास महले पड़ोस में या किसी लालाचवस या किसी कारणवर्स जो जूट एकटे रहता है और जूट का पूरा पुलिंदार पूरा बोरा बन जाता है उस चीज को उन्होंने ढूंडा और वो सारे बोरा और सारा जो जूट का पुलिंदार था वो उन्होंने धिर्द्रे करके रेडिकेट किया, खतम किया वो जो स्रेष्ट बात थी, जो स्रेष्ट सच था उसलिए उन्होंने उन चार बातों को स्रेष्ट कहा अरिय कहा, आर्य सच कहा इतनी सी बात है बाकि अरी के, आर्य के, आय के, आया के बहुत सारे मतलब है क्योंकि पाली के अंदर आया बोलते हैं उसको जो बहुत स्वामिनी होती है घर की और आया बोलते हैं उसको जो स्वामिनी होता है घर का अरी उसको बोलते हैं जो दुस्मन होता है और अर उसको बोलते हैं जो धंचक के अंदर आरे होते हैं, जो लाएने होती हैं, तिली होती हैं और जो कुछ एरानी लोग हैं, बाद में वो भी अपने आपको अरिय या आरियन बोले लगे, आरियन और एरानी हो गया ये एक लंबा सब्दों का जाल है, इसमें सब्द बहुत बार बिगड़ते हैं बहुत बार बनते हैं, मगर आरेय स्रेष्ट, यानि आरेय सच या आरेय सच, यानि नोबल टुथ नोबल इंग्लिश में बोलते हैं, नोबल टुथ वो होता है, जो आपको सच स्रेष्ट बना दे, धन्यवाद